आप हैं bihar samvaddata के साथ और मैं हूं मनोज चतुर्वेदी। नियोजित शिक्षकों ने केस किया था और आज उस केस की पटना उच्च न्यायालय में सुनवाई थी, लेकिन सुनवाई से ही इनकार कर दिया। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि उच्च न्यायालय ने उच्च न्यायालय ने तारीख आगे दे दी, वो भी मार्च के महीने में दे दी है और उस समय तक दो परीक्षाएं नियोजितों की हो जाएंगी। मतलब ये अब निकाला जाए कि नियोजितों की हार जो है यहां भी हुई है और नियोजितों के जो तमाम संघ के नेता हैं वो अभी कुछ देर पहले तक कह रहे थे एकदम पक्ष में सुनवाई आएगी, कोर्ट ने इनकार कर दिया है। भैया कोर्ट ने परीक्षा जो है उसे रोकने से इनकार कर दिया है, परीक्षा लेने से इनकार नहीं किया है, रोकने से इनकार किया है। और आप तमाम समझाए जा रहे थे कि एकदम रुकेगा ही, हम बिना परीक्षा दिए ही सरकारी हो जाएंगे। ये नीतीश कुमार हैं, बिना परीक्षा दिए किसी को सरकारी करने वाले नहीं हैं। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हमेशा की तरह शैलेंद्र शर्मा उर्फ शैलू जी हैं, शिक्षक नेता। शैलू जी, गईल भैंसिया पानी में।
सभी को मालूम है, विधायिका, कार्यपालिका और उसके बाद न्यायपालिका। जब कैबिनेट का निर्णय है, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, इसकी तो जानकारी सबों को है। और जब किसी भी प्रकार का नियम या निर्देश कोई भी नौकरशाह अगर देता है तो इसका पालन करना हम लोगों का कर्तव्य है। विशेष स्थिति में जो कार्यपालिका के द्वारा निर्देश दिया गया कि राजकर्मी के दर्जा के पूर्व परीक्षा होनी है, यह यह बिल्कुल कटु सत्य है कि परीक्षा के उपरांत ही राजकर्मी का दर्जा मिलेगा। इसलिए आज माननीय उच्च न्यायालय ने जो दायर किसी संघ के नेता के द्वारा जो याचिका दायर की गई थी उसकी सुनवाई हुई, लेकिन उन्होंने परीक्षा को रोकने से इनकार कर दिया और परीक्षा होने की वो स्पष्ट निर्देश दिया।
अब क्या करेंगे नेताजी? जो 25 गो नेताजी कल से चिल्ला रहे थे कि परीक्षा नहीं देना है, फार्म नहीं भरना है, कोर्ट में भी गए, वहां की भी मुंह की खा लेनी पड़ी।
बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ और बिहार प्राथमिक शिक्षक संघ ने आंदोलन की धमकी दी। ये भी जा सकते थे क्योंकि शिक्षकों के बहुत बड़े सदस्यों का एक संघ है जो हमेशा शिक्षकों के लिए संघर्ष करती है।
और उसे यह सब जानकारी थी, नहीं तो वह भी याचिका दायर कर सकती थी। और दोनों वयोवृद्ध हैं और दोनों अनुभवी हैं, इसलिए शिक्षक संघ की ओर से, जो सबसे बड़ी संस्था है बिहार की, उनकी ओर से याचिका नहीं दायर की गई। कुछ ऐसे ही छुट भैये नेता लोग जिनको राजनीतिक भूख है, राजनीतिक हवस है, राजनीतिक गलियारे में पहुंचने को लालायित हैं, ऐसे लोग वसूली तसीली करके और इस तरह का अनायास प्रयास करते हैं, निरर्थक प्रयास करते हैं कि हम न्यायालय के माध्यम से स्टे करवा दें, स्थगित करवा दें।
रोकते आपको पूरा मामला बता दें क्या है कि स, आज सक्षमता परीक्षा के विरुद्ध दायर याचिका प्रमोद कुमार यादव जो हैं उन्होंने एक याचिका दायर की थी बिहार सरकार के खिलाफ कि बिहार सरकार जो है नियोजितों की परीक्षा क्यों नहीं ले रही है, सक्षमता परीक्षा क्यों ले रही है, इसके खिलाफ एक याचिका दायर हुई थी। और शिक्षकों के वकील जो थे वो YV गिरी इनके वकील थे और चक्रधारी शरण सिंह के बेंच में ये मामला था। और आज मैं बता दूं आपको कि चक्रधारी चरण सिंह का आज ही विदाई समारोह था, आज विदाई समारोह था उनका। और जब उनके पहले तो उन्हें सुनने से इनकार कर दिया, लेकिन पीके शाही जो राज्य सरकार के महाधिवक्ता थे, उन्होंने तुरंत जैसे ही उन्होंने इनकार किया, उन्होंने तुरंत उस पर दो सप्ताह का समय मांग लिया, जिससे अब ये हुआ कि भाई अब ये परीक्षा जो है मार्च में जो है मार्च तक इस पे जो है हम सुनवाई करेंगे।
महादेव
यानी दो जो है दो परीक्षा जो सक्षमता परीक्षा होनी है नियोजित शिक्षकों की, दो उस समय तक हो जाएगी। बड़े मजेदार में फंस गए हैं नियोजित शिक्षक। अब करें तो क्या करें, क्योंकि जो फॉर्म निकला था बहुत से शिक्षकों ने उस फॉर्म को भरा भी नहीं है परीक्षा देने के लिए, यानी कि नेताओं के पीछे पीछे चले अपना भविष्य खराब कर लिए। अब बताइए शैल जी।
बिल्कुल संघों के ढहते अस्तित्व और कुकुरमुत्ते की तरह उगाए जो शिक्षक के संघ हैं और शिक्षकों की खातिरदारी करते हैं, तरफदारी करने में जुटे हैं, ये बिल्कुल ठोथी दलील देते हैं। इनके पास कोई विजन नहीं है, इनके पास कोई एम या गोल नहीं है कि शिक्षकों को न्याय दिला सकें।
और इनका अस्तित्व अभी खतरे में है। और आनन फानन में कुछ छुटभैये संघों ने तेरह फरवरी को ये विधानसभा का घेराव करने का ये निर्णय ले लिए हैं, जिसमें अभी बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ और बिहार प्राथमिक शिक्षक संघ ने अपना निर्णय नहीं दिया है और बिना आंदोलन के यह सरकार मानने वाली नहीं है। या संपूर्ण बहिष्कार करें या संपूर्ण तालाबंदी करें।
शैल जी, आप कह रहे हैं कैसे आंदोलन करेंगे? शिक्षक संघ की तो मान्यता ही नहीं है, जो कुकुरमुत्ते जैसे हैं वो तो अलग कर दीजिए। आपके संघ को भी तो एनजीओ घोषित कर दिया के के पाठक ने, आप संघ नहीं हैं।
नहीं, इधर तो बरसाती मेढक की तरह पूरे उभर कर आए हैं सरकार बदलने के साथ, इनमें भी बदलाव आया है। ये सब मूक थे, गौन थे, अभी सब बाचाल हो गए हैं, सब बोलने लगे हैं। कुछ तो ऐसे थे कि रविवार को व्रत तोड़े हैं, रविवार को मीडिया के सामने आए हैं और मीडिया के सामने कुछ बोलने की हिमाकत की है। ये तो हौसला अफजाई है सरकार बदलने के साथ। जब तक वो सरकार थी ये कहाँ छुपे हुए थे, किस मांद में घुसे हुए थे, लेकिन इधर फिर दिग्भ्रमित करने का प्रयास कर रहे हैं। एक और बीपीएससी से पास आउट शिक्षक जो हैं उनको निष्कासित किया जा रहा है
बिल्कुल
और सरकार के नौकर साहब ही उनको प्रताड़ित करने के लिए उन पर कार्रवाई कर रही है। तो शिक्षक तो पीछे जा रहे हैं, एक ओर संघ, दूसरी ओर नौकरशाह यानी सरकार, सरकार के नुमाइंदे नौकरशाह जो उनमें संघ बनाने के नाम पर रौंद रही है, किसी प्रकार का वो जो अपना निर्णय देते हैं या अपील करते हैं या किसी प्रकार का अनुनय विनय करते हैं तो उस पर भी पाबंदी लगाने का काम किया है। शिक्षकों का तो हाल बेहाल है। एक और संगठन से उनको निष्कासन, चूंकि वो मेधा, मेधा का प्रदर्शन किया है, मेधावी होने का परिचय दिया है, तो उनसे एक जलने की भावना
बिल्कुल।
से उनको निष्कासित किया जा रहा है संघ से।
और इसी बीच शैल जी, हमारे पास एक वीडियो आ रही है जो शिक्षक संघों के द्वारा जारी की गई है। YV गिरी जो शिक्षकों के वकील थे वो क्या एक्सक्यूज दे रहे हैं कि क्यों मामला आगे बढ़ गया, टल गया। जरा उस वीडियो को भी सुन लीजिए। YV गिरी कुछ कह रहे हैं जो शिक्षकों के वकील हैं।
है क्योंकि अभी कोई इमीडिएट एक्शन नहीं हुआ है। इमीडिएट एक्शन जब होने लगेगा तो हम लोग आईए पिटीशन फाइल करके इंटरिम प्रोटेक्शन का तैयार करेंगे। मैक्सिमम हो गया, शोकॉज पूछ गया। ऑर्डिनरली वायरस पर नोटिस नहीं होता है, नोटिस हो गया, बहुत बहुत अच्छा ऑर्डर हुआ।
सुना आपने, YV गिरी ने कहा कि अब नोटिस जाएगी फिर से, बहुत कुछ तमाम जो, अम, अम, कानून की टेक्निकल भाषा है वो समझाने की कोशिश कर रहे थे शिक्षकों की। और शिक्षकों के जो नेता हैं वो इस वीडियो को जारी करने का हमें जो लगता है ये कारण ये है कि अपने साथियों को समझा सके इस वीडियो के मार्फत से कि साहब अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है, बिना परीक्षा दिए ही तुमको सरकारी करा के मानेंगे हम लोग। शायद ये वीडियो जारी करने का यही मतलब है।
अभी भी, अभी भी बिना शर्त जो मांग थी कि सरकार हमें बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा दे, वो तो बिल्कुल थोथी दलील थी, भरमाने की बात थी शिक्षकों को। अभी जो स्थिति है शिक्षकों की वो इससे संबंधित है राजकर्मी का दर्जा से, तो राजकर्मी का दर्जा का मुख्य आधार आंदोलन होगा और आंदोलन और शिक्षकों में एकजुटता जब होगी इसके बाद ही। तो अभी परीक्षाएं चल रही है बिहार सरकार की, बोर्ड की, उसमें सारे लोग बिच्छन का कार्य कर रहे हैं।
बिल्कुल।
सारे लोग एक ओर आप सरकारी कार्यों में भी आप सहायता कर रहे हैं और दूसरी ओर दूसरी ओर चार फरवरी, नौ फरवरी, तेरह फरवरी का एक संदेश भी दे रहे हैं। लेकिन बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव और बिहार माध्यमिक बिहार प्राथमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष, सम्माननीय अध्यक्ष महोदय ने अभी तक किसी प्रकार की घोषणा नहीं की है। उन्होंने कहा है कि परीक्षा का बहिष्कार कीजिए, लेकिन ये छुट भैये नेता ये आपस में जो मेढक की तरह, बरसाती मेढक की तरह टाए टाए करते फिर रहे हैं, कोई हाई कोर्ट जा रहे हैं, कोई सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, कोई लोअर कोर्ट जा रहे हैं, कोई बहिष्कार का निर्णय ले रहे हैं।
कहां से पैसा इतना आ रहा है सैल जी?
बिल्कुल वसूली हो रही है, इसके पूर्व भी वसूली। ये तीन चार नेताओं का तो नाम है जो वसूली में लिप्त हैं और जो हमेशा वसूली में के लिए विख्यात हैं।
उसमें कौन कौन
उसमें तो एक बहुत नाम नहीं ले सकते हैं, लेकिन शिक्षकों के बीच चर्चित हैं ये लोग कि हाँ हाँ हमेशा कुछ कुछ जैसे समान कार्य समान वेतन में करोड़ों की बारिश हुई, तहसीली हुई और बिना हिसाब किताब के टाए टाए फिस समान कार्य समान वेतन फिर पुनः मुझको भवा।
हमेशा सोशल मीडिया पे आते हैं।
तो इस तरह के जब संघ मिलेंगे एक साथ तो सब अपना अपना दाव देखेंगे। कई संघ, कई बात, कई उपदेश, कई निर्णय, आंदोलन क्या होगा खाक। और ये सब के पीछे राजनीतिक भूख है, राजनीतिक स्वार्थ है और राजनीतिक गलियारे में पहुंचने का एक माध्यम है शिक्षक। लेकिन शिक्षक समझ गए हैं, अब तो इनकी संख्या भी कम हो गई है।
सक्षमता परीक्षा लोग देने के लिए तैयार हैं।
साहब, जब तक कोर्ट का, कोर्ट की सुनवाई होगी मार्च महीने में, तब तक दो टर्म खत्म हो गया होगा परीक्षा का।
लगभग अभी तो
बहुत बड़ी चाल सरकार ने भी चल दी और पीके शाही ने जो समय मांग लिया है महाधिवक्ता ने,
सरकार जब निर्णय ली है और जो संवैधानिक कदम उठाया है, और हम लोगों के समय भी परीक्षाएँ हुई थी और उनका अन्यत्र स्थानांतरण हुआ था बीपीएससी के द्वारा, हम लोग भी अपनी परीक्षा दिए हैं, तो दक्षता और पात्रता को राजकर्मी का दर्जा एसटीईटी में कितने जाली प्रमाण पत्र बिके, शिक्षा मित्रों के जो अगर जाँच हो तो तिहत्तर हजार फाइल अभी तक नहीं मिल रही है। क्या वह खोजना गलत है क्या? इसमें स्कॉलर और जो साल्वर गैंग बैठे हैं उनका थंब इंप्रेशन अभी 2400 शिक्षकों का नहीं, और जो जो रिजाइन, जो जो रिजाइन देके भाग रहे हैं और टर्नअप नहीं हो रहे हैं, इसका मतलब है कि अगर सरकार चाहती है कि वैसे लोगों को पकड़ें जो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा में हस्तक्षेप कर रहे हैं, गलत माध्यम से नियुक्त होकर, ऐसे लोगों की जवाबदेही तो होगी नहीं।
जो भागे हुए हैं, आ नहीं रहे हैं वो चौबीस पर, हाँ, जो रिजाइन दे के भाग रहे हैं। जी बिल्कुल।
इनको तो पकड़ना आवश्यक है ना कि शिक्षकों के
देखिए सैल जी की बातों को मैं जरा दोहरा दूँ, कल औरंगाबाद के सिर्फ एक ब्लॉक में करीब करीब तेरह शिक्षकों ने रिजाइन दे दिया है। उन्हें फिर से बुलाया गया है कि आप आके अपना थंब इंप्रेशन दीजिए, माने अंगूठे का निशान लगाइए। और इस तरीके से करीब अभी सैकड़ों, ये संख्या हजारों में अभी जा रही है कि शिक्षक ज्वाइनिंग नहीं कर रहे हैं, अपने अंगूठे का निशान नहीं लगा रहे हैं, और सरकार उतना ही कड़ा रुख अब अपनाने जा रही है। जी सैल जी बताइए।
सक्षमता परीक्षा में जो कॉलम दिए गए हैं, आप पर किसी प्रकार का मुकदमा लंबित नहीं हो, आपका पूरा प्रमाण पत्र से लेकर और चरित्र प्रमाण पत्र तक का और पूरा एकेडमिक आपका क्वालिफिकेशन उसमें ये अंकित करना है, और सारी गतिविधियां, आधार कार्ड और जितने आपके आपसे संबंधित हैं कार्यक्रम, वो सब उसमें होगा।
अंकित हो। हम्म। दीजिए।
तो जो नहीं भरेंगे
हम्म अपने छटेंगे, यानी कि इसमें भी गड़बड़ झाला है कहीं ना कहीं। जो लोग ये नेताओं के पीछे घूम रहे हैं कि बच जाएँ परीक्षा देने से, उनके मार्कशीट से लेके कहीं ना कहीं तो गड़बड़ झाला है।
ये तो भाई तो संदेह उत्पन्न करता है ना ये तो संदेहात्मक स्थिति है। हम अगर सक्षम हैं, सक्षमता परीक्षा देंगे, हमको क्या डर है। हाँ, जो कंप्यूटराइज है, कंप्यूटर के माध्यम से ऑनलाइन देना है, हाँ उसमें अनभिज्ञ हैं, बहुत लोगों को कंप्यूटर का ज्ञान नहीं है, वो लोग डरते हैं, तो ऑफलाइन अंत में वही समझौता होगा, ऑफलाइन परीक्षा देनी है। प्राथमिक शिक्षक संघ के
सरकार इस पे मान सकती है कहीं ना कहीं, यदि माना जाए तो कि भाई
ऑफलाइन परीक्षा पर सहमत हो सकती है और, और सरकार इसमें समझौता कर सकती है, लेकिन परीक्षा तो देनी पड़ेगी, तभी राजकर्मी का दर्जा मिलेगा।
सरकार इस पे मान सकती है। और हम आपको एक बात और बता दें, यदि शिक्षक ये सोचते होंगे कि सरकार बदल गई है, कहीं बिना परीक्षा दिए ही हम सरकारी हो जाएँगे, तो बिहार के नए उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने भी ये बता दिया है कि हमें क्वालिटी वाले शिक्षक चाहिए, हम क्वालिटी वाले शिक्षक रखेंगे। और आज यही चीज भाजपा के जो शिक्षक प्रकोष्ठ के नेता हैं उन्होंने भी कह दिया कि अध्यक्ष ने और बिहार के नए उप मुख्यमंत्री ने सारी बातें साफ गोसई से बता दी है कि हमें वो शिक्षक चाहिए जो पढ़ा सके अच्छे ढंग से बच्चे को। क्या गलत है अब इसमें बताइए?
और बिल्कुल सही है, जब तक राजनीतिज्ञों के हाथ में संघों की कमान होगी, सिद्धांतों की लड़ाई हमेशा सरकार और संघ के बीच दुधारी तलवार की तरह चलती रहेगी और शिक्षक पीसे जाएँगे।
तो यहाँ तो एक, यहाँ तो एक ही पार्टी के पास कमान है, खाली सीपीआई माले वाले रखे हैं कमान।
शिक्षक नहीं,
भाजपा ने तो क्लियर कर दिया कि नहीं परीक्षा होगी।
आज माले के जो माननीय विधायक हैं संदीप सौरभ जी, बुद्धिजीवी हैं, पढ़े लिखे इंसान हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं, और उन्होंने भी अपने शासन काल में अपने सरकार के बीच जब शिक्षकों की समस्याओं का समाधान नहीं करवा सके तो अब वो माले का वो बैनर के नीचे फिर वही राग अलाप रहे हैं।
कल हाँ, कल भी किया था, कल भी राग अलापा था।
ये राग अलापने से नहीं होगा। बुद्धिजीवियों को दिग्भ्रमित मत कीजिए आप राजनीतिक और विशेषकर वामपंथी लोग। और वामपंथी कहां मदन मोहन झा बोल रहे हैं, कहां संजय कुमार सिंह बोल रहे हैं, कहां संजीव कुमार सिंह बोल रहे हैं, कहां जीवन जी बोल रहे हैं, सब बिल्कुल राजनीतिक स्वार्थ में बोल रहे हैं, अपने स्वार्थ में बोल रहे हैं। शिक्षकों का हितकर कोई नहीं है, कोई भी राजनीतिक नहीं है।
जितने शिक्षक प्रतिनिधि एमएलसी हैं,
जब तक ये निस्वार्थ भाव से आंदोलन करता रहा, संघर्ष करता रहा, सफलता पाया, सारी सुविधाओं से लैस हो गया, लेकिन राजनीतिज्ञों के दांव पेच के चलते फिर एक बार चौराहे पर खड़ा है। जागो शिक्षकों।
अब क्या मानते हैं आप, अंतिम सवाल, क्या सरकार और शिक्षकों के बीच में ये युद्ध चलता रहेगा या शिक्षक अपने नियोजित शिक्षक जो हैं अपने भविष्य के लिए परीक्षा देने के लिए तैयार हो जाएंगे?
शिक्षक
या फिर एक सवाल और जोड़ दूं, या फिर यही ये, वो वही खेल फिर से शुरू हो गया है जो बीपीए, बीपीएससी के पीआरई, टीआरई वन में शुरू हुआ था कि शत्रुघ्न सिंह ने मना भी किया और उनके लोगों ने परीक्षा भी दिया। खेल क्या है बता दीजिए जरा आप।
खेल तो है कि संघ यदि आंदोलन के लिए आह्वान करती है तो एकजुट होकर उनके निर्देश का पालन करें, तभी सरकार झुकेगी, अन्यथा सरकार के ये नौकरशाह जुल्म ढाते रहेंगे और जुल्म सहना तो बहुत बड़ा दुष्कर्म है। आप प्रतिकार करना सीखें, आगे आए, सड़कों पर आए, जितने भी सरकारी कार्यक्रम है उसका बहिष्कार करें।
मतलब ये आपका पहला सजेशन है आंदोलन।
हाँ हाँ,
दूसरा यदि आप, दूसरा यदि आप ये सजेशन दें तो क्या उन्हें परीक्षा देनी चाहिए?
यदि एकजुट नहीं होते हैं, आंदोलन के लिए आह्वान नहीं होता है, चूंकि पूर्व में जो आंदोलन सशक्त प्रदर्शन हुआ था गर्दनी बाग में, उसको बिना शर्त समाप्त कर दिया गया। चूंकि बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा देने का लुभावना वो आदेश दिया गया, और उसका जो है मंच से हमारे बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव ने खुलेआम ऐलान कर दिया कि हमें बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा मिलेगा, और वो टाए टाए फिस हो गया।
विजय चौधरी ने दिया था।
इसलिए शिक्षकों जब एकजुट होइएगा, आंदोलन का कार्यक्रम बिगुल फूकेगा बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ और बिहार प्राथमिक शिक्षक संघ, और इन छुटभइयों को हमेशा दरकिनार कीजिए, इनकी बातों में मत आइए, समस्याएं अनंत आपके साथ हो जाएगी। और जब ये दो संघ आह्वान करता है तो आप एकजुट होकर सड़कों पर आइए, विधानसभा का घेराव कर दीजिए और राजधानी को जाम कर दीजिए, आपकी मांगे तुरंत पूरी हो जाएगी।
चलिए, शैलेंद्र शर्मा और शैलू जी ने कहा कि यदि दो शिक्षक संघ, माध्यमिक शिक्षक संघ और प्राथमिक शिक्षक संघ आंदोलन के लिए आपको बुलाता है तो आप एकजुट होकर पटना में जुटिए, आंदोलन कीजिए कि जो, अम, आपका अधिकार है वो मिले, वरना जो है वही कि परीक्षा दीजिए और पास होइए।
मैं भी अखिल भारतीय शैक्षिक संघ का राष्ट्रीय संयुक्त सचिव हूं। एक प्रवक्ता के रूप में स्पष्ट करता हूं कि मेरे अधीन जितने भी सदस्य हैं और लगभग दस राज्यों में उनका भी समर्थन आपको मिलेगा और मैं आपके साथ हूं।
सर जी, फिर, सर जी फिर से बता दीजिए, आंदोलन की परीक्षा,
आंदोलन अगर सशक्त होता है, आह्वान होता है, अगर बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ की ओर से, बिहार प्राथमिक शिक्षक संघ की ओर से, तो एकजुट होकर सरकार के खिलाफ सड़कों पर आए और आंदोलन, और आंदोलन ही इसका एक निराकरण है, वरना अदालतें न्यायपालिका से उम्मीद मत रखिए और नहीं अगर आह्वान होता है तो परीक्षा के लिए तैयार रहें।
माने आंदोलन, वरना वरना परीक्षा परीक्षा देना होगा। चलिए, दोनों बातें जो है शैलेंद्र शर्मा और शैलू जी ने क्लियर कर दी और बड़ी बड़ी सटीक बातें बता देते कि भैया क्या होने वाला है। कल भी हमारे शो में थे तो उन्होंने कहा कि बस सब कुछ देखते रहिए, आगे आगे होता है क्या, और वही चीज अभी एक घंटा पहले जो न्यायालय का निर्णय आया है पटना उच्च न्यायालय का, उसमें साफ हो चुका है। अब नेता आगे क्या करते हैं ये भी हम आपको दिखाते रहेंगे, आप बने रहिए हमारे साथ।